आज मैं आपको रीडायरेक्ट्स के बारे में बताऊंगा। अगर आप इस चीज को मिस कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे, तो आप जितनी मर्जी कोशिश कर ले फ्रेंड्स, जितना अच्छा ऑन पेज SEO कर ले, गूगल की नजर में आपकी एक वेबसाइट कभी नहीं कहलाएगी। 3 या 4 वेबसाइट होगी जिसमें एक जैसा कंटेंट होगा। कंफ्यूज हो रहे हो रीडायरेक्ट्स क्या है? अभी मैं आपको ये डिटेल में बताता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे जैसे मेरा एक मेन डोमेन है https, जिसके अंदर SSL certificate already install है, और उसके बाद technovedant.in। और अगर आपने कभी इस चीज पे ध्यान नहीं दिया तो अब क्या प्रॉब्लम आने वाली है मैं आपको वो बताता हूँ। नीचे आप देखेंगे आपकी जो वेबसाइट है इस डोमेन नेम से भी ओपन हो रही है, और नीचे वाला जो डोमेन नेम है जिसमें SSL certificate activate नहीं है और www dot लगा हुआ है, तब भी आपकी वेबसाइट अगर ओपन हो रही है। और थर्ड केस में फ्रेंड्स जिसमें SSL certificate activate है https और उसके बाद www लगा है, फिर भी आपकी वेबसाइट ओपन हो रही है इसी लिंक पे। और फोर्थ नंबर पे आपका SSL certificate activate नहीं है और जिसमें फ्रेंड्स आपकी वेबसाइट ओपन हो रही है। मतलब ये जितने भी चारों डोमेन मैं दिखा रहा हूँ, चारों में आपकी वेबसाइट ओपन हो रही है। तो इस केस में फ्रेंड्स गूगल की नजर में आपकी एक वेबसाइट नहीं चार वेबसाइट है और चारों डुप्लीकेट है, तो वो किस वेबसाइट को रैंक करे गूगल में, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। और इस चीज को ठीक करना बहुत जरूरी है SEO factor के हिसाब से देखा जाए। और आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप ब्लॉगर और वर्डप्रेस के अंदर इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपसे मिस होती रहेगी और आप जो मर्जी करते रहेंगे आपकी वेबसाइट का SEO जितना मर्जी करेंगे फ्रेंड्स गूगल में रैंक होने के चांसेस उसके कम हो जाएंगे। चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। आज यही सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं लेके आया हूं। और रीडायरेक्ट भी एक तरीका का नहीं होता फ्रेंड्स, WW से नॉन WW में और नॉन WW से आप WW में रीडायरेक्ट कर सकते हैं। यही दोनों तरीके मैं आपको वर्डप्रेस और उसके बाद ब्लॉगर में बताने वाला हूं। सबसे पहला पॉइंट मैं बताऊंगा WW से नॉन WW। मतलब अगर www.technovedant.in पे मेरी वेबसाइट ओपन हो रही है और जो मेरा मेन डोमेन है वो https और technovedant.in है, तो इसको मैं इसमें कैसे रीडायरेक्ट करूंगा, अब सबसे पहले मैं आपको वो बताने वाला हूं। यहाँ पे आपको एक कोड मिलेगा, इस कोड को आपने कॉपी करना है। ये कोड कहाँ से मिलेंगे अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। उसके बाद जो आपकी वेबसाइट है उसके आगे जहां मैनेज लिखा है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका मेन डैशबोर्ड ओपन हो चुका है, मतलब आपका मेन cpanel open हो चुका है। यहाँ से आपने फाइल मैनेजर में जाना है। हो सकता है आपका कोई और होस्टिंग प्रोवाइडर है तो उसके फाइल मैनेजर में आप जाएंगे। मैं होस्टिंगर को यूज कर रहा हूँ तो मैं इसी के बारे में बताऊंगा। इसके ऊपर मैंने क्लिक करा। क्लिक करने के बाद आपको public_html इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको .htaccess की फाइल सर्च करनी है। अब ये वाली फाइल के ऊपर आपने राइट क्लिक करना है और सबसे पहले इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड किस लिए करना है फ्रेंड्स, आपके पास एक बैकअप रहेगा। गलती से अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो एटलीस्ट उस बैकअप को रिस्टोर करके अपनी पुरानी htaccess file को आप इंस्टॉल कर सकते हो और आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा। ऑलरेडी मेरा ये कोड इसके अंदर ऐड हो चुका है, पर फिर भी मैं आपको बताऊंगा जहां पे भी आपका लास्ट कोड खत्म हो रहा है आपने एंटर प्रेस करना है और अपने कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है और उसके बाद आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। मैं अभी इसे सेव नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे इसमें ये सेव है। अब इस कोड से होगा क्या फ्रेंड्स, आपकी जो वेबसाइट www. आपकी वेबसाइट का नाम अलग से खुलता था और https अलग से खुलता था, तो अब कोई भी अगर इसको ओपन करेगा तो ये रीडायरेक्ट करेगा इसके ऊपर। मैं आपको इसका एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। ये चीज़ मेरे साथ हुई है तो मैं इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ से मैंने इसको कॉपी करा, कॉपी करने के बाद अब मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट करा। अब पेस्ट करते ही आप देखेंगे ऑटोमेटिकली मेरे मेन डोमेन नेम के अंदर रीडायरेक्ट करेगा। जैसे कि अभी आप यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं https पे ये रीडायरेक्ट कर चुका है। अब ये तो आपने फ्रेंड्स www को नॉन www पे रीडायरेक्ट करा है। अगर आपने नॉन www को www पे रीडायरेक्ट करना है तो मैं आपको उसका भी कोड बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे non www to www example मैं दे चुका हूँ, मतलब कि अगर technovedant.in है तो उसको आपने https www में कैसे ओपन करना है, उसके लिए ये वाला कोड है। इसको यहाँ से आपने कॉपी करना है और बिल्कुल सेम वही तरीका है जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इसको यहाँ से आपने एडिट करना है और उसके बाद सबसे नीचे जाके आपने अपने उस कोड को पेस्ट कर देना है और सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यही सेम चीज मैं ब्लॉगर में बताने वाला हूँ, पर उससे पहले आपने ब्लॉगर को कैसे चेक करना है आप पहले वो देख लें। मैं कस्टम डोमेन के बारे में बताऊंगा, freeblogspot.com जो ये डोमेन होता है इसकी बात नहीं करूंगा। अभी आप देख रहे हैं https के बाद मेरा www show नहीं कर रहा। अगर आपका कस्टम डोमेन है तो किस तरीके से करना है अब मैं आपको वो बताता हूँ। आज से कुछ टाइम पहले मैंने ये वीडियो बनाया था। इस वीडियो को आप 1 मिनट 24 सेकंड से देखना स्टार्ट करना। 3.5 मिनट का वीडियो है जिसमें से आपने 1 मिनट 24 सेकंड तो देखना ही नहीं है। उसके बाद आपको समझ आ जाएगा बहुत ईजिली कि आप अपने ब्लॉगर के अंदर कैसे रीडायरेक्ट कर सकते हैं। पर एक चीज़ का आप ध्यान जरूर रखें फ्रेंड्स, आपने सबसे पहले अपनी वेबसाइट को ओपन करना है अपने कस्टम डोमेन जिसके अंदर आपने ऐड करा हुआ है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपका पूरा डोमेन नेम दिखा रहा है। अब इसको मैं यहाँ पे www करके एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे इस तरह का मेरा एरर आ रहा है। वो वीडियो देख के आप इसी एरर को सॉल्व कर सकते हैं। कस्टम डोमेन वालों की मैं बात कर रहा हूँ, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपको ये नहीं पता कि ब्लॉगर के अंदर आप कस्टम डोमेन कैसे ऐड कर सकते हैं न्यू इंटरफेस में, पुराने वाले की बात नहीं कर रहा, तो उसके लिए आप मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हैं। अब ये चीज़ तो फ्रेंड्स आपको समझ आ गई कि www non www को कैसे रीडायरेक्ट करेंगे। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि http को https में कैसे रीडायरेक्ट करते हैं। SSL certificate मिल जाता है, हर जगह से आपको फ्री मिल जाता है अगर आप होस्टिंग ले रहे हैं, ब्लॉगर है, ब्लॉगर के अंदर होता है। पर अगर आप उन चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे तो उसमें भी प्रॉब्लम आएगी। आपकी वेबसाइट HTTP में भी ओपन होगी और HTTPS में भी ओपन होगी।
तो गूगल की नज़र में ये दो वेबसाइट आ जाएंगी। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने मेंशन करा है http to https redirect, मतलब आपकी HTTP वाली वेबसाइट रीडायरेक्ट हो जाएगी HTTPS पे, जिसमें ऑलरेडी SSL certificate आपका ऑन है। अब यहाँ पे आपको कोड मिल रहा है, इस पूरे कोड को आपने यहाँ से कॉपी करना है। वापस आप अपने फाइल मैनेजर में जाएंगे, htaccess में जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, एडिट पे जाएंगे और जो कोड आपने पिछला वाला अगर ज़रूरत होगी तो पेस्ट करा होगा उसी के नीचे एंटर प्रेस करके इस पूरे कोड को पेस्ट करके आप सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके लिए आपको किसी प्लगइन की ज़रूरत नहीं है और उसके बाद आपकी वेबसाइट बहुत ही आसानी से रीडायरेक्ट हो जाएगी। इसका भी मैं आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे अगर मैं अपनी HTTP वाली बिना SSL certificate वाली वेबसाइट को ओपन करता हूँ तो वो रीडायरेक्ट करेगी मेरे SSL certificate पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक करा, क्लिक करने के बाद आप देखेंगे मेरी ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है। और यहाँ से आप ऊपर देखेंगे फ्रेंड्स ये HTTPS मतलब SSL certificate मेरा एक्टिवेट हो चुका है। सिंपल सा लॉजिक है फ्रेंड्स, किसी प्लगइन को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, कोडिंग से आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। अब ब्लॉगर वाले भाई मेरे कैसे करेंगे मैं उनको भी बता देता हूँ। आपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड में जाना है, सेटिंग्स में जाना है और कंट्रोल F press करके आपने यहाँ पे सिर्फ HTTP लिखना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको मैं यहाँ से ऑफ कर देता हूँ, HTTPS redirect. यहाँ पे इसने मेंशन करा हुआ है कि आप इसे रीडायरेक्ट करेंगे HTTP redirect to HTTPS, ये आपका ऑन होना चाहिए। अगर ये आपका ऑफ है तो फ्रेंड्स आपके लिए प्रॉब्लम है, इसको आप ऑन ज़रूर करें। वैसे तो ये सेटिंग बाय डिफॉल्ट ऑन रहती है, पर कुछ मेरे भाई कुछ ना कुछ R&D करते रहते हैं तो गलती से अगर उनसे ऑफ हो जाए तो इसको एक बार ज़रूर देखें। ये जितने भी कोड है फ्रेंड्स उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करेंगे मेरी वेबसाइट में जाएंगे, टाइमर का इंतजार करेंगे और उसके बाद आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। रीडायरेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपकी मेहनत वेस्ट चली जाएगी। गूगल की नज़र में आपकी एक नहीं अनेक वेबसाइट होगी। I hope आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपको बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।